चलिए तो हम पहले प्रोड्यूसर ऑफ इकोसिस्टम को अच्छे से समझ लेते हैं, जितना अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। देखिए पहली बात कि इस प्रोड्यूसर को कई सारे अलग-अलग नाम से भी जानते हैं, जैसे कि इसी प्रोड्यूसर को हम लोग कन्वर्टर के नाम से जानते हैं, कन्वर्टर। इसी प्रोड्यूसर को हम लोग ट्रांसड्यूसर के नाम से जानते हैं, ट्रांसड्यूसर के नाम से जानते हैं। और ऐसा क्यों, तो मैं आपको बताता हूं। अभी अभी जस्ट मैंने आपको बताया है कि एक्चुअल में प्रोड्यूसर कौन है, तो मैंने कहा मेनली ग्रीन प्लांट्स। क्या बोला मैंने? Mainly green plant. Green plant क्या है? प्रोड्यूसर है। तो समझना ध्यान से, इनको कन्वर्टर क्यों बोला? क्योंकि ये सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को इन्वायरमेंट से लेकर सोलर लाइट की प्रेजेंस में, क्या बोला मैंने? सोलर लाइट मतलब सनलाइट, सोलर एनर्जी की यूटिलाइजेशन करते हुए सोलर एनर्जी की मदद से ये उस इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देते हैं। और इस दौरान ये सोलर एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है और उस कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस के केमिकल बॉन्ड में ये एनर्जी कंजर्व हो जाता है। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि सोलर एनर्जी को ये केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, इसीलिए इसको कन्वर्टर भी कहते हैं और ट्रांसड्यूसर भी कहते हैं, क्योंकि एनर्जी का ट्रांस कर रहे हैं मतलब कन्वर्जन कर रहे हैं, सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम कर रहे हैं कौन? प्रोड्यूसर। इसीलिए प्रोड्यूसर को आप बोलेंगे कन्वर्टर और ट्रांसड्यूसर। ये मेनली ग्रीन प्लांट होते हैं। अदरवाइज ग्रीन प्लांट के अलावा मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि ग्रीन प्लांट के अलावा कुछ फोटोट्रॉफिक बैक्टीरिया और ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी होते हैं, मगर हम उसको आम भाषा में प्रोड्यूसर के नाम पर उसका नाम नहीं लेते हैं। क्यों नहीं लेते हैं? तो इसका भी कारण है। ग्रीन प्लांट ऐसे प्रोड्यूसर हैं जो अपना कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड खुद बनाते हैं, खुद यूटिलाइज भी करते हैं और हेटेरोट्रॉफ को भी सप्लाई करते हैं। मगर फोटो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया या कीमो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी प्रोड्यूसर हैं, लेकिन वो ऐसे प्रोड्यूसर हैं जो अपना कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड खुद बनाते हैं, खुद ही खाते हैं, किसी दूसरे को सप्लाई नहीं करते हैं, क्योंकि एक इंडिविजुअल बैक्टीरिया के पास इतनी केमिकल एनर्जी का स्टोरेज नहीं हो सकता कि हेटेरोट्रॉफ उस बैक्टीरिया पर डिपेंड करे अपने फूड के डिमांड के लिए। इसीलिए आम भाषा में फोटो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया या कीमो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया को हम इकोसिस्टम के प्रोड्यूसर में काउंट नहीं करते हैं। अगर कर भी लें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन mainly green plants are producer.
अब ग्रीन प्लांट्स में भी कई प्रकार के प्लांट है, एक है Macrophytes और एक है Microphytes. आपको नाम से तो पता चल ही चुका होगा, मैक्रो का मतलब साइज में बड़े बड़े प्लांट मतलब ट्री, और माइक्रो आपको नाम से तो पता चल ही गया होगा कि बेसिकली ये एल्गी है। और मैं बार बार कह रहा हूं एल्गी भी प्लांट है, आर एच विटेकर के अकॉर्डिंग एल्गी भी प्लांट है, एल्गी भी प्लांट। और कुछ प्लांट माइक्रोस्कोपिक प्लांट भी होते हैं, चाहे वो ब्रायो हो, टेरिडो हो, और कुछ जिम्नो भी है। ठीक है, मेनली एल्गी ही माइक्रोस्कोपिक प्लांट है, मान लिया मैंने, लेकिन एल्गी भी तो प्लांट है। चलिए अब मैं बता रहा हूं कि ये प्रोड्यूसर ब्रॉडली दो कैटेगरी में मैंने डिवाइड किया, Macrophytes और Microphytes. इसका मतलब ये लार्ज बॉडी वाले हैं और ये स्मॉल बॉडी वाले हैं, ये माइक्रोस्कोपिक प्लांट। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि इसका बायोमास और इसका बायोमास, किसका बायोमास ज्यादा और किसका कम, राजश्री, किसका बायोमास ज्यादा और किसका बायोमास कम, बोलो।
सर Macrophytes का बायोमास ज़्यादा।
इसका बायोमास ज्यादा और इसका बायोमास कम। और अगर ऐसा है तो सुनिएगा ध्यान से, उसी बायोमास में, माइक्रो की उसी बायोमास में जो प्लांट है, क्या उसी बायोमास में उसका लीफ भी आता होगा? अरे बिल्कुल आता होगा। और क्या लीफ में क्लोरोफिल होता है? बिल्कुल होता है। और कल ही मैंने समझाया था कि क्लोरोफिल ही सोलर लाइट को एब्जॉर्ब करता है। तो अगर बायोमास ज्यादा तो लीफ में बायोमास ज्यादा, तो लीफ ज्यादा, बायोमास ज्यादा, तो क्लोरोफिल ज्यादा है, क्लोरोफिल ज्यादा, और इसका बायोमास कम। ठीक है, इसका पास लीफ नहीं है, लेकिन लीफ लाइक स्ट्रक्चर तो है जहां पे क्लोरोफिल होता है, लेकिन बायोमास कम तो क्लोरोफिल कम। फिर से रिपीट कर रहा हूं, body size large, body size small, body size large तो बायोमास ज्यादा, तो लीफ ज्यादा, क्लोरोफिल ज्यादा। अगर Macrophytes है तो बॉडी साइज स्मॉल तो बायोमास कम, क्लोरोफिल कम। और अगर ऐसा है तो कह देना जिसके पास क्लोरोफिल ज्यादा तो बताना लाइट एब्जॉर्बेंस कैपेसिटी ज्यादा, फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी ज्यादा, तो कह देना फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी कम, क्योंकि क्लोरोफिल कम, लाइट एब्जॉर्बेंस टेंडेंसी या कैपेसिटी कम। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि Macrophytes इकोसिस्टम में प्रोड्यूसर के रोल पे बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि ये ज्यादा बायोमास प्रोडक्शन कर रहा है खुद का भी, और खुद का भी प्रोडक्शन कर रहा है तो उसी में वो अपना क्लोरोफिल भी बना रहा है, फिर वो फोटोसिंथेसिस ज्यादा करेगा। और इस कदर Macrophytes इस इकोसिस्टम का ऐसा प्रोड्यूसर है जो कम नंबर होते हुए भी प्रोडक्शन का काम ज्यादा करता है। फिर रिपीट कर रहा हूं, प्रोड्यूसर इकोसिस्टम का ऐसा प्रोड्यूसर है जिसका नंबर तो कम, बायोमास ज्यादा, बायोमास ज्यादा, एक सिंगल ट्री नंबर कम, बायोमास ज्यादा, और यहाँ पर प्रोडक्टिविटी ज्यादा। प्रोडक्टिविटी का मतलब अपना खुद का बायोमास प्रोडक्शन प्लांट के द्वारा प्रोडक्टिविटी कहला रही है, प्रोडक्टिविटी ज्यादा। और अगर ऐसा है तो आप कहें ना कि Macrophytes भले ही नंबर में बहुत सारे आ जाएं, लेकिन उनका बायोमास कम, बायोमास कम तो प्रोडक्टिविटी कम। कोई बात नहीं है, चिंता की कोई बात नहीं है। मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं कि Macrophytes और Microphytes. आपको ये बात नहीं पल्ले पड़ रहा है ना कि नंबर कम तो प्रोडक्टिविटी फिर भी ज्यादा कैसे, नंबर ज्यादा तो प्रोडक्टिविटी फिर भी कम कैसे, अब पल्ले पड़ जाएगा। आ जाओ, मैं टेन बाय टेन का एरिया लेता हूँ, ले लूं। ये मान लो टेन बाय टेन का एक एरिया है, ओके। ये भी टेन बाय टेन का एरिया है, ओके। टेन बाय टेन का क्या है एरिया, टेन बाय टेन का क्या है एरिया, जहां पे आप स्टडी करने चले गए। और आप ऐसे जगह पर स्टडी करने चले गए जहां पर ट्री थे, क्या थे, ट्री थे, दो चार ट्री थे और कुछ ग्रासेस, कुछ झाड़ियां थी, ओके। और आप ऐसे जगह चले गए जो पॉन्ड का पार्ट था और आपने पॉन्ड में ten by ten metre square को आपने जाके ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया और वहां पे आपको बहुत सारे माइक्रोस्कोपिक प्लांट दिखे, और जो माइक्रोस्कोपिक प्लांट पानी में तैर रहे होते हैं आप उसको फाइटोप्लैंक्टन्स के नाम से पुकारते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स, फाइटो मतलब प्लांट, प्लैंक्टन मतलब जो सरफेस पर फ्लॉट कर रहा हो, फाइटोप्लैंक्टन्स माइक्रोस्कोपिक प्लांट होता है, ओके। नाउ अब आपको ये देखना है कि आपने ten by ten metre square लिया है दोनों जगह स्टडी करने के लिए। अब आपने यहाँ पे Macrophytes, ये मैक्रो, Macrophytes का नंबर काउंट किया, जिसमें दो ट्री हैं, तीस चालीस घास है, दस पंद्रह झाड़ियां हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको यहाँ पे टोटल हंड्रेड Macrophytes देखने को मिलते हैं। नंबर कितना है, hundred, okay, ten by ten metre square में। और यहाँ पे आपने ten by ten metre square में फाइटोप्लैंक्टन को गिनना शुरू किया, एक दो तीन चार पांच छह, शाम तक गिनते रहे, गिनतियां खत्म ही नहीं हो रही है। समझ पा रहे हैं क्या, गिनतियां खत्म नहीं हो रही है। फिर आपने एस्टिमेट कर लिया, एक ड्रॉप वाटर लिया, एक ड्रॉप वाटर लिया और आपने एक ड्रॉप वाटर में काउंट किया इतना फाइटोप्लैंक्टन, और आपने अंदाजा लगाया कि इस ten by ten metre square में कितना पानी होगा, और एस्टिमेट करके आपने एवरेज, एवरेज नंबर निकाल लिया कि एक लाख होगा। और ये एस्टिमेटेड काउंट है, आपने गिना नहीं है, माइक्रोस्कोपिक प्लांट है, एक लाख प्रोड्यूसर। तो बताओ कहाँ नंबर ज्यादा कहाँ नंबर कम, यहाँ नंबर कम यहाँ नंबर ज्यादा, ओके। फिर आपने उसको छोड़ दिया।
Macrophytes को भी छोड़ दिया, Macrophytes को भी छोड़ दिया, और फिर आपने कुछ समय के बाद इंक्रीमेंट इन बायोमास को ऑब्जर्व किया कि इसमें और उसमें बायोमास का कितना प्रोडक्शन हुआ, नया कितना इंक्रीमेंट हुआ, दैट इज कॉल्ड प्रोडक्टिविटी। आगे भी बताऊंगा मैं। और इस दौरान कैसे बायोमास का प्रोडक्शन होगा, वही बात, सोलर लाइट की मदद से Macrophytes और Macrophytes हो, सोलर लाइट की मदद से वो सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट करेंगे और अपने बॉडी में बायोमास का स्टोरेज करेंगे। तो इस प्रोसेस को बोलेंगे आप प्रोडक्टिविटी। और ये बायोमास का प्रोडक्शन जो हो रहा है वो बेसिकली केमिकल एनर्जी है। तो आपने कुछ पर्टिकुलर समय के बाद, महीने दिन बाद, साल भर बाद आपने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पे एनर्जी कितना बनी है, यहाँ पे एनर्जी कितना बनी है। आप एनर्जी भी यहाँ पे मतलब कि मेजर कर सकते हो, आप बायोमास भी मेजर कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप एनर्जी को यहाँ पे कंसिडर किए हो तो आपको पता चला कि एक साल में यहाँ पे इस Macrophytes ने इतना बायोमास बनाया है कि उस बायोमास से थाउजेंड किलो कैलोरी एनर्जी निकाली जा सकती है। और यहाँ पे एक लाख प्रोड्यूसर ने मिलके एक साल में इतना बायोमास बनाया है कि उस बायोमास से ओनली टेन किलो कैलोरी एनर्जी निकाली जा सकती है। लो, अब आपको पता चल गया होगा कि Macrophytes का नंबर कम मगर प्रोडक्टिविटी ज्यादा, Microphytes का नंबर ज्यादा मगर प्रोडक्टिविटी कम। ऐसा क्यों? अगर कोई अगर आपसे पूछे कि Macrophytes नंबर कम रखते हुए भी अपना प्रोडक्टिविटी ज्यादा क्यों देते हैं एज कंपेयर टू Macrophytes, तो कह देना उससे इसका कारण बायोमास है, कह देना उससे इसका कारण नंबर ऑफ क्लोरोफिल है, कह देना उससे इसका कारण फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी है, जो यहाँ पे मैंने लिखा है, जो मैंने यहाँ पे लिखा। बायोमास ज्यादा तो क्लोरोफिल ज्यादा तो फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी ज्यादा, बायोमास कम तो क्लोरोफिल कम तो फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी कम। इसका मतलब आप समझ चुके हैं, Macrophytes हो या Microphytes हो, हैं तो दोनों प्रोड्यूसर ही, लेकिन दोनों की फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी अलग अलग। काहे रे? क्योंकि बायोमास भी अलग अलग, इससे क्लोरोफिल की अमाउंट भी अलग अलग, और इससे फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी भी अलग अलग। यह है कंसेप्ट Macrophytes और Microphytes का, दोनों ही प्रोड्यूसर। नाउ देखिए, होने को तो Macrophytes भी कहीं भी होते हैं, होने को तो Microphytes भी कहीं भी होते हैं। जंगल में छोटा सा गड्ढा है, बारिश हो गया, हो सकता है वहां Macrophytes आ जाए।
हो सकता है किसी पॉन्ड के किनारे सुखाड़ पड़ गया, हो सकता है वहां पे Macrophytes आ जाए, लेकिन आमतौर पर Macrophytes टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में पाया जाता है। ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में पाया जाता है और ये एक्वेटिक इकोसिस्टम में पाया जाता है। एग्जाम्पल भी मैंने वही सा लिया है। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में मोस्ट कॉमनली कौन पाया जाता है? Macrophytes. और एक्वेटिक इकोसिस्टम में मोस्ट कॉमनली क्यों पाया जाता है, कौन पाया जाता है? Microphytes. और यही कारण है, यही कारण है कि पूरे अर्थ की अगर आप प्रोडक्टिविटी देखोगे, कि मैं आपको पुराना डाटा बना बता रहा हूं जो आपके एनसीईआरटी में है, 2004 का डाटा। अगर आप पूरे अर्थ की प्रोडक्टिविटी देखोगे तो 155 बिलियन टन फूड पर ईयर बनता है। फिर से बोल रहा हूं, 155 बिलियन, ये मान लो अर्थ है, 155 बिलियन टन टन फूड मतलब complex organic compound food per year बनता है। मगर आपको पता है कि अर्थ का वन फोर्थ ही टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है और अर्थ का थ्री बाय फोर तो एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो अब आप बताओ, अब आप जब बताओ कि एरिया ज्यादा तो किसका? एक्वेटिक इकोसिस्टम का, एरिया कम किसका? टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम का। आपको जान के ताज्जुब होगा कि इस 155 बिलियन टन में 115 बिलियन टन फूड तो अकेला टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम ने बनाया है और रिमेनिंग एक्वेटिक ने बनाया है। जान के ताज्जुब हुआ होगा। और इसका कारण आप क्या दोगे? इसका कारण आप दोगे, हाँ मानते हैं कि अर्थ पे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम का एरिया एक्वेटिक के तुलना में कम है और काफी कम है, मगर यहाँ Macrophytes हैं और Macrophytes का फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी ज्यादा है, इसलिए यहाँ पे प्रोडक्टिविटी ज्यादा है। हाँ मानते हैं कि एक्वेटिक इकोसिस्टम का एरिया ज्यादा है, लेकिन वहां पे प्रोड्यूसर तो Microphytes हैं और उनका फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी कम है, इसीलिए वहां पे प्रोडक्टिविटी कम है। बाकी प्रोडक्टिविटी की बात आगे भी होगी, लेकिन आज Macrophytes और Microphytes की चर्चा आपके सामने स्क्रीन पर है। इससे रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो आप बेहिचक पूछ सकते हैं, जल्दी से पूछिए, फिर हम चलेंगे कंज्यूमर पे। यहां तक प्रोड्यूसर तक किसी को कोई दिक्कत है? Atiq,
No sir.
Rajeshwari,
No sir.
Riva,
No sir.
Vivek?
No sir.
चलिए अब देखिए यहाँ तक के बातों को अगर मैं आपको नोटबुक में दिखा देता हूँ तब हम बढ़ेंगे कंज्यूमर पे, फिर हम कंज्यूमर की बातें करेंगे। तो ये रहा कंपोनेंट ऑफ इकोसिस्टम, ठीक है। तो कंपोनेंट ऑफ इकोसिस्टम में मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि मैं आपको एबायोटिक तो पहले ही पढ़ा चुका हूँ, तो एबायोटिक पढ़ाने वाला नहीं हूँ, मैं आपको बायोटिक पढ़ाने वाला हूँ, प्रोड्यूसर कंज्यूमर, ठीक है। तो अगले पेज पे आ जाइए, यहाँ पे होगा सारी बातें वही लिखी है जो मैंने आपको बताया है। कंज्यूमर के बारे में अभी बातें अब हम करने वाले हैं, ठीक है, नो डाउट अब हम करेंगे। और ये वही बातें हैं जो मैंने आपको बताया है, ये देखो सारी बातें वही, सारी बातें वही। देखो यहाँ पे एक, अरे रुक जाओ, डाटा मिस हुआ, एक सौ पचपन नहीं एक सौ सत्तर बिलियन टन, एक सौ सत्तर बिलियन टन टोटल है, और यहाँ एक सौ पंद्रह और यहाँ पे पचपन, ये डाटा मेरे यहाँ एक सौ पंद्रह और ये पचपन मिलेगा तो एक सौ सत्तर आएगा, ठीक है। डाटा देखो फिर से बोल रहा हूँ, टोटल अर्थ पर एक सौ सत्तर है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम पे एक सौ पंद्रह बिलियन टन है और एक्वेटिक में पचपन बिलियन टन है। तो इन दोनों को जब जोड़ोगे तो एक सौ सत्तर आ जाता है, ठीक है। तो ये सारी बातें। अच्छा, इस बातों को मैंने कल ही एक्सप्लेन कर दिया था। पूरे अर्थ पर सन ही अल्टीमेट सोर्स है एनर्जी का, but except deep sea hydrothermal vent, उसको मैंने एक्सप्लेन कर दिया था लास्ट क्लास में, ठीक है। मैंने बोला कि ऑटोट्रॉफ के नाम पर मेनली तो कौन है, ग्रीन प्लांट्स, यहाँ पे लिख दिया होगा मैंने ग्रीन प्लांट्स, ये देखो लिखा है ग्रीन प्लांट्स। बट केवल यही नहीं है ऑटोट्रॉफ, अदर ऑटोट्रॉफ कौन है, तो यहाँ, मतलब अदर प्रोड्यूसर कौन है, कीमोऑटोट्रॉफ। कीमोऑटोट्रॉफ कौन होते हैं, सल्फर बैक्टीरिया, आयरन बैक्टीरिया, इसके बारे में चर्चा करेंगे हम बैक्टीरिया में। इसके अलावा फोटोऑटोट्रॉफ, वो भी प्रोड्यूसर है। फिर ये मैंने डब्बे में घेर दिया Macrophytes और Macrophytes के पॉइंट्स, और इसके अलावा फिर मैंने यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में Macrophytes और Macrophytes की चर्चा कर दी है, ये देख लो। और ये बात मैंने आपको कल ही बोल दिया था कि एक इकोसिस्टम में सब कुछ हो, सब कुछ जरूरी है, प्रोड्यूसर भी जरूरी है, एबायोटिक फैक्टर भी जरूरी है और डिकम्पोजर भी जरूरी है, बट मैक्रो कंज्यूमर अगर ना हुआ तो चलेगा, मतलब मैक्रो कंज्यूमर इसेंशियल नहीं है, बाकी सब इसेंशियल है। इस पे अभी हम थोड़ा और चर्चा करने वाले हैं। तो इसका मतलब मैंने आपको प्रोड्यूसर के बारे में सब कुछ बता दिया है। नाउ अब हम आपको बताने जा रहे हैं कंज्यूमर, अब आपको हम बताने जा रहे हैं consumer, consumers of ecosystem, consumers of ecosystem, ठीक है साहब। अब मैं आपको बताऊं, अभी अभी मैंने आपको बताया कि कंज्यूमर दो प्रकार के होते हैं, खाऊ है, एक है बड़े खाऊ और एक है छोटे खाऊ। बड़े खाऊ को क्या बोला था अभी हमने, मैक्रो कंज्यूमर, मैक्रो कंज्यूमर, और एक कौन है, माइक्रो कंज्यूमर, माइक्रो कंज्यूमर। उधर प्रोड्यूसर भी दो प्रकार के थे, Macrophytes, Macrophytes, बड़े बनाऊ छोटे बनाऊ। और यहाँ पे खाऊ भी दो प्रकार के हैं, बड़े खाऊ छोटे खाऊ, ठीक है। अब मैं आपको बता, बात बता दूं बच्चों कि ये जो मैक्रो कंज्यूमर है ये बेसिकली एनिमल है।
एनिमल्स। और ये जो माइक्रो कंज्यूमर हैं ये बेसिकली डिकम्पोजर हैं। ये कौन है? डिकम्पोजर है। और कौन होते हैं डिकम्पोजर? इस अर्थ पर सबसे बढ़िया डिकम्पोजर बैक्टीरिया होता है, फंजाई होता है, और कुछ फ्लैजिलेट्स भी डिकम्पोजर है। फ्लैजिलेट्स, फ्लैजिलेट्स प्रोटोजोन का मेंबर है, वो भी डिकम्पोजर है। और एनिमल तो खैर एनिमल आप जान ही रहे हो, एनिमल किंगडम पूरा, ये मैक्रो कंज्यूमर है। नाउ अब मैं आपको ये बताने वाला हूं कि मैक्रो कंज्यूमर और माइक्रो कंज्यूमर में क्या डिफरेंस है। पहले मैं आपको मैक्रो कंज्यूमर को एक्सप्लेन कर रहा हूं। देखो मैक्रो कंज्यूमर भी फिर कई प्रकार के हैं। ऐसे मैक्रो कंज्यूमर जो प्लांट या प्लांट प्रोडक्ट को खाते हों, हम उसको कहते हैं कि वो प्राइमरी कंज्यूमर है। वो क्या है? प्राइमरी कंज्यूमर है, क्योंकि ये प्रोड्यूसर को खा रहा है। ये किसको खा रहा है? प्रोड्यूसर। प्लांट या प्लांट प्रोडक्ट को खाने वाला प्राइमरी कंज्यूमर, पहली बार कंज्यूमर आया, प्राइमरी कंज्यूमर। अब प्राइमरी कंज्यूमर ने इस प्रोड्यूसर का बना बनाया खाना खाया, आम भाषा में बोल दो, बना बनाया खाना खाया और अपने अंदर भी इन्होंने मांस बनाया और उस मांस को किसी दूसरे मैक्रो कंज्यूमर ने खाया, हमने उसको सेकेंडरी कंज्यूमर बोला। अब सेकेंडरी कंज्यूमर ने इस प्राइमरी कंज्यूमर का कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड खाया, उसको तोड़कर सिंपल इनऑर्गेनिक कंपाउंड पाया और उस सिंपल इनऑर्गेनिक कंपाउंड को जोड़कर अपने बॉडी के अंदर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया। और वहीं पर कोई तीसरा मैक्रो कंज्यूमर आया और इस सेकेंडरी कंज्यूमर के कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड को खाया, उससे उसने सिंपल इनऑर्गेनिक सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड पाया, अपने फूड का रिक्वायरमेंट पाया और उसके बाद सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड को जोड़कर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया और ऐसा ऑर्गेनिज्म टर्सरी कंज्यूमर कहलाया। आगे सोन आगे भी जा सकता है मामला। अब मैं यहाँ पे रुकूंगा थोड़ा सा। यहाँ पे आप या तो इसको टर्सरी बोलो या तो टॉप बोलो, मैं आपको बता दूंगा कब टर्सरी बोलेंगे और कब टॉप बोलेंगे, डिटेल चर्चा करेंगे इस पे। लेकिन आप मैक्रो कंज्यूमर को अलग अलग नाम दिए, ये किस बिहाफ पे दिए? ऑन द बेसिस ऑफ, ये किस बिहाफ पे दिए? ऑन द बेसिस ऑफ बोलो feeding, feeding habitat, feeding habitat and habitat, yes और नो, यस और नो? फीडिंग हैबिटेट एंड हैबिटेट के बिहाफ पे ही ना आपने अलग अलग नाम दिया। जिन्होंने प्लांट और प्लांट प्रोडक्ट खाया वो प्राइमरी कंज्यूमर कहलाया, जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाया वो सेकेंडरी कंज्यूमर कहलाया, और जो सेकेंडरी कंज्यूमर को खाया वो टर्सरी या टॉप कंज्यूमर कहलाया। इसके बारे में चर्चा कर लेंगे, कब टर्सरी बोलना है कब टॉप बोलना है।
और एक दिन चाहे प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, टर्सरी हो, टॉप हो या फिर प्रोड्यूसर ही हो, ये सब मर गए और इन सभी को इस बैक्टीरिया, फंजा और फ्लैजिलेट्स ने पचाया, इसलिए ये माइक्रो कंज्यूमर या डिकम्पोजर कहलाया। माइक्रो क्यों? क्योंकि साइज में छोटा है। और इन्होंने उनको मरने के बाद चाहे वो प्रोड्यूसर हो, उसके बॉडी में भी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड रखा रहेगा, कुछ तो रखा ही रहेगा, चाहे वो प्राइमरी कंज्यूमर हो, सेकेंडरी कंज्यूमर हो, टर्सरी कंज्यूमर हो, टॉप कंज्यूमर हो, जो भी हो, उनके मरने के बाद, मरने के बाद उसको डिकम्पोज करके उससे एनर्जी पाया। और ये चूंकि साइज में छोटे हैं इसलिए माइक्रो कंज्यूमर कहलाया, और उसको डिकम्पोज करने के बाद एनर्जी पाया इसलिए डिकम्पोजर कहलाया। ऐसे कौन है? तो इस अर्थ पर ऐसे बैक्टीरिया, फंजाई और फ्लैजिलेट्स हैं। बहुत बढ़िया डिकम्पोजर का एग्जाम्पल बैक्टीरिया और फंजाई ही होता है। इसका मतलब आप कह सकते हैं पूरा, देखो मैं अभी एनर्जी फ्लो पढ़ाया नहीं हूं, लेकिन आप समझ चुके हैं कि एनर्जी फ्लो कहां से कहां होने वाला है। सूर्य, सनलाइट, यहां से एनर्जी चला सोलर लाइट, पहुंचा प्रोड्यूसर के पास, उसने उसको कन्वर्ट किया केमिकल एनर्जी में, उससे एनर्जी लिया प्रोड्यूसर प्राइमरी कंज्यूमर ने, उससे एनर्जी किया सेकेंडरी कंज्यूमर, उससे एनर्जी किया टर्सरी कंज्यूमर, उससे एनर्जी किया micro consumer, bacteria, fungi, flagellates. और एक दिन ये भी मरेंगे और इनका भी डिकम्पोजिशन हो जाएगा दूसरे डिकम्पोजर के द्वारा। फाइनली वो सारे डेड बॉडी मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड मिट्टी में मर्ज हो जाएंगे और ह्यूमस का फॉर्मेशन हो जाएगा, डिकम्पोजिशन हो जाएगा। हेलो, डिकम्पोजिशन आप पढ़ चुके हैं। हेलो, डिकम्पोजिशन आप पढ़ चुके हैं। अभी मैंने आपको एनर्जी फ्लो पढ़ाया नहीं है, लेकिन आप समझ चुके हैं। सन से चलने वाली एनर्जी फाइनली इस पूरे अर्थ पर हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को फूड की अवेलेबिलिटी दिला रही है, यस और नो। और यही कंसेप्ट है कि हिंदू धर्म में छठ पर्व के नाम पर सूर्य भगवान को बहुत बड़ा तजब्बू दिया जाता है। बस कंसेप्ट साइंस के हिसाब से अगर आप सोचेंगे तो सूर्य नहीं तो कुछ भी नहीं। हाँ, वो अलग बात है कि आप उसको सूर्य देवता मान लिए, आप उसको सुपर पावर मान लें, आप उसको गॉड पार्टिकल मान लें, या आपकी मर्जी कि आप उसको कैसे मानते हो, बट अल्टीमेटली वही है जिससे पूरा ये अर्थ चल रहा है। अगर वो नहीं तो कुछ नहीं। तो कहते हैं कि वो खत्म हो जाएगा तो पूरा अर्थ खत्म हो जाएगा क्या? आने वाले समय में अगर साइंटिस्ट कहते हैं सूर्य नहीं रहेगा तो क्या अर्थ नहीं रहेगा? एडेप्टेशन नाम का कोई चीज होता है, एवोल्यूशन में बताऊंगा। ऑर्गेनिज्म एडेप्ट हो जाएगा अगर कि हम सोलर लाइट के बिना भी प्रोडक्टिविटी कर सकते हैं, तो हो सकता है कि सन ना रहने के बाद भी अर्थ का एग्जिस्टेंस हो। कोई बात नहीं, इसके चर्चा हम एवोल्यूशन में कर लेंगे। लेकिन अभी तो आपको यही पता चल रहा है कि सन नहीं तो कुछ भी नहीं। भगवान मानो उसको, रे पूज लो उसको।
यह है इसलिए सन भगवान सन को पूछते हैं, क्योंकि वो अल्टीमेटली पूरे अर्थ को लाइफ दिला रहा है, पूरे अर्थ के लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए वो इंपॉर्टेंट है, चाहे वो प्रोड्यूसर हो चाहे वो डिकम्पोजर ही क्यों ना हो। अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म मरेंगे नहीं तो डिकम्पोजर क्या खाएगा रे, हैं बोलो? अगर प्रोड्यूसर सनलाइट से एनर्जी लेके प्रोडक्शन करेगा नहीं, प्रोडक्टिविटी करेगा नहीं, तो कंज्यूमर क्या खाएगा? सोचो, सोच रहे हो? इसका मतलब sun is the ultimate source of energy for all the ecosystem on the earth except deep sea hydrothermal vent. Yes और नो? चलिए साहब, अब मैं आपको एक एक करके primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer के एग्जाम्पल बताता हूँ और फिर मैं आपको डिफरेंशिएट करूंगा। अच्छा, माइक्रो कंज्यूमर को कल हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी पहले एक एक करके प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और टर्सरी और टॉप का भी चक्कर देख लेंगे क्या चक्कर है। समझिए, मैंने क्या कहा कि आप प्राइमरी कंज्यूमर उसको कहते हैं जो क्या खाते हैं, प्रोड्यूसर। तो ऐसे कौन है एग्जाम्पल के तौर पे आप ही बताइए। Rabbit, deer, cow, buffalo, yes और नो? देखो अब आप, जब मैंने यहाँ पे डियर बोला तो आपको कंफ्यूजन होगा कि डियर घास कब से खाने लगा। एक मिनट रुको, मैं डियर यहाँ से हटा ही देता हूँ, हालांकि कुछ डियर खाते हैं, ठीक है। रैबिट, काउ, बफेलो और बोलो बैट, हाँ गॉट, गॉट।
Got.
अरे मेरी मोर यार, आप, आप देख लो ना। अच्छा एक बात, जब बच्चा इकोसिस्टम पढ़ता है तो अपने मन से कई सारा फूड चेन सोच लेता है। हाँ, कई सारा सोच लेता है। कभी आदमी को सांप से कटवा देगा, कभी सांप को आदमी के, सांप को खिला देगा आदमी, मतलब सांप खिला देगा आदमी को। अपने मन से कुछ भी सोच लेता है। देखो भैया, नेचर के हिसाब से सोचना। अगर एग्जामिनर को आपको कुछ सोचवाना है तो एग्जामिनर लिख के देगा कि ऐसा सोचो और तब बताओ। अगर वो कुछ नहीं बोल रहा तो आप नेचुरली सोचना कि नेचुरली फूड चेन क्या हो सकता है। नेचुरली लायन कभी भी आदमी को खाने नहीं आएगा, क्योंकि लायन जंगल में रहने वाला है और हम जंगल में रहने वाले नहीं हैं, हम सब हो चुके हैं। जंगल में जो रहता है उसको लायन खाएगा। नेचुरली हम सांप कभी नहीं खाते और नेचुरली सांप हमें कभी नहीं काटता। ऐसा तब होता है जब हम उसके घर में घुस आते हैं, तब या तो हम उसको खा लेते हैं या नहीं तो वो मुझे काट लेता है। दो ही बात होती है। नेचुरली हर किसी का अपना हैबिट एंड हैबिटेट है, आप क्वेश्चन उसी के अकॉर्डिंग सोचेंगे। अगर एग्जामिनर को आउट फ्रॉम द नेचर सोचवाना होगा तो वो क्वेश्चन में लिख के स्पष्ट तौर पर देगा कि अगर ऐसा हो तो ऐसा होगा तो कैसा होगा, लिख के देगा। कुछ नहीं लिख के दिया, नेचुरल सोचना। ये बात मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि बच्चा इकोसिस्टम पढ़ते पढ़ते साइंटिस्ट बनने की सोचने लगता है और कुछ अलग अलग फूड चेन, कभी आदमी को सांप से कटवा देगा, कभी सांप का मीट बना के आदमी को खिला देगा। तो भैया इसमें हम क्या करें हैं? फिर तो ऐसे बहुत सारे फूड चेन बनेंगे यार, आप तो क्या खा लोगे आपका पता ही नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है। चलो, तो rabbit, cow, goat, cow, buffalo और मैनी मोर।
ठीक है, ये सब किसमें आ जाएंगे? इंसेक्ट है, इंसेक्ट, इंसेक्ट खाते हैं ना, पॉलन वगैरह पे फीड करते हैं या फिर प्लांट प्रोडक्ट पे फीड करते हैं, ये सब किसमें आ जाएगा? प्राइमरी कंज्यूमर। चलो अब बताओ सेकेंडरी कंज्यूमर में कौन कौन आ सकता है, बताओ सोच के बताओ, सेकेंडरी कंज्यूमर में कौन आ सकता है? डॉग, कैट। फिर से बच्चे यहाँ सवाल खड़ा करेंगे, सर हमने डॉग को रोटी खाते देखा है, हमने बिल्ली को दूध पीते देखा है, वो घर वाली है बिल्ली, कुत्ता। भैया कुत्ता और बिल्ली घर में रहता है क्या? आपने जबरदस्ती उसको अपने हैबिटेट में ले आया है। भैया बताओ आपके घर में चूहे हैं नहीं, दो चार चूहे हैं, दो तीन दिन खाएगी बिल्ली, फिर क्या दूध ही पिएगी ना यार। कुत्ता को आप जंगल में रहने दिए नहीं, उठा के अपने घर ले आओ तो रोटी खाएगा ना, छोड़े आओ जंगल में, देखो जंगल में क्या खाता है कुत्ता, जंगली कुत्ता हम उसकी बात कर रहे हैं, जंगली बिल्ली देखो क्या खाती है, ढूंढ ढूंढ के चूहे खाती है, अगर चूहे नहीं मिला तो चूहे जैसा कुछ खाएगी, मांस ही खाएगी, दूध ना पिएगी वहां वो। जंगली कुत्ता, ये तो आपके घर में ना कुत्ता यहाँ पे रोटी खा रहा है, छोड़े आओ जंगल में, देख के आओ किस पे हमला करता है वो, खाएगा किसी गोट को पकड़ के, रैबिट को पकड़ के मार के खाएगा वो, लेकिन रोटी नहीं खाएगा वो। आप नेचुरली, मैं कह रहा हूं आप इकोसिस्टम को नेचुरली सोचो, आप जबरदस्ती जंगल में जाके लाइन के हैबिटेट में घुस रहे हो और जबरदस्ती कुत्ते और बिल्ली को अपने घर में घुसा रहे हो, तो ये नेचुरल नहीं है और इससे क्वेश्चन गलत ही होता है। आप नेचुरली सोचना, जंगली कुत्ता, जंगली, उसका हैबिटेट क्या है? जंगल का हैबिटेट आपका घर है जी, आपके घर में रहेगा वो। गली का कुत्ता गली में रहने आया है क्या वो? अरे भैया उसको जंगल से भटका के आप यहाँ ले आए हो, इसीलिए ये हाल है कि आप क्वेश्चन में कंफ्यूज हो रहे हो। ठीक है, चलिए डॉग, केट, और बताओ यहाँ पे क्या हो सकता है? वॉल्फ है, वॉल्फ, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल आ सकते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर में। चलो ठीक है, नाउ यहाँ बता, अच्छा फ्रॉग, फ्रॉग इंसेक्ट को खाता है ना, यस और नो, तो ये सब क्या हो सकता है यहाँ पे सेकेंडरी कंज्यूमर। अच्छा चलो यहाँ पे आ, मैं प्रोड्यूसर के भी कुछ नाम लिख दूं। प्रोड्यूसर यहाँ पे क्या हो सकता है बताओ? ग्रीन प्लांट्स जैसे ग्रासेस, यस और नो, ग्रासेस को खाया रैबिट, गोट, काउ, बफेलो, इन सब ने, इंसेक्ट ने। अच्छा मान लो अगर एक्वेटिक इकोसिस्टम चल रहा है तो फाइटोप्लैंक्टन क्या है प्रोड्यूसर, जू प्लैंक्टन क्या है, जू प्लैंक्टन्स, ये है प्राइमरी कंज्यूमर। और जू प्लैंक्टन्स को कौन खाएगा? जू प्लैंक्टन्स को वहां पे खाएगा फिश, स्मॉल फिश, या फिश लिख दूं मैं डायरेक्ट, चलो ठीक है फिश। तो आप आप देखते चलो कि कौन किसको क्या खा रहा है। चलो अब और टर्सरी, टर्सरी और टॉप का क्या चक्कर है वो मैं भी आपको बता देता हूँ। पहले तो अभी आप ये लिखो ना कि डॉग, कैट, वॉल्फ, इन सबको कौन खा सकता है? या तो लाइन खाएगा या तो टाइगर खाएगा, और कौन खाएगा है, और कौन खाएगा बताओ? कह रहे हैं मैन नहीं खा लेगा, मैन की बात करेंगे, मैन तो कुछ भी खा लेगा। चलो फ्रॉग को कौन खाएगा? स्नेक। फ्रॉग को कौन खाएगा? स्नेक। अच्छा फिश को कौन खाएगा? शार्क।
फिश को कौन खाएगा? शार्क। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल बनेंगे, अभी रुक जाओ ना, अभी तो मैं फूड चेन कई सारे एग्जाम्पल लूंगा। अब आप देखो कि ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हैं जो सेकेंडरी में आएंगे, जो टर्सरी में आएंगे, जो प्राइमरी कंज्यूमर में आएंगे, कई सारे घने सारे एग्जाम्पल है भैया, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अच्छा अब एक बात मैं आपको बता देता हूं कि कब टर्सरी कहते हैं और कब टॉप कहते हैं, ये बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं। उससे पहले मैं आपको एक कंसेप्ट बताता हूं। मैं आगे इसी चैप्टर में एक टर्म आपको मैं डिफाइन करने वाला हूं, ट्रॉफिक लेवल। क्या कह रहा हूं मैं? ट्रॉफिक, ट्रॉफिक का मतलब न्यूट्रिशन होता है, लेवल। जो इस इकोसिस्टम में जिस भी पर्टिकुलर फीडिंग हैबिटेट पे है उसके हिसाब से उसको एक रैंक दे दिया गया है। जैसे फर्स्ट टाइम न्यूट्रिशन का काम किसने किया? प्रोड्यूसर ने, क्योंकि उन्होंने first time complex organic compound बनाने का काम किया, तो हमने प्रोड्यूसर को टी वन लेवल दिया, टी वन ट्रॉफिक लेवल वन। फिर उससे न्यूट्रिशन किसने लिया? प्राइमरी कंज्यूमर ने, इसको हमने बोला टी टू। उससे न्यूट्रिशन किसने लिया? सेकेंडरी कंज्यूमर ने, टी थ्री। उससे न्यूट्रिशन किसने लिया? टर्सरी कंज्यूमर ने, टी फोर। अब माइक्रो कंज्यूमर को ट्रॉफिक लेवल नहीं मिलता है, क्यों नहीं मिलता है इसकी चर्चा हम आगे करेंगे, इससे एनर्जी ट्रांसफर आगे होता नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो अब मैं कह रहा हूं कि अगर मैं एक नॉर्मल फूड चेन लिखूंगा, सुनना ध्यान से, अगर मैं एक नॉर्मल फूड चेन लिखूंगा तो मैं लिखूंगा टी वन, टी वन से टी टू, टी टू से टी थ्री और टी थ्री से टी फोर। अब रुक जाओ, टी वन प्रोड्यूसर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। टी टू प्राइमरी कंज्यूमर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। टी थ्री सेकेंडरी कंज्यूमर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब बताता है टी फोर। टी फोर या तो इसको टर्सरी बोलो या तो टॉप बोलो, क्या बोले, क्या बोले इसको? तो मैं कहता हूं कि ये टी फोर जो भी है आप उसको पहले एक्स मानो, होगा कोई एक्स? अगर इस एक्स को आगे कोई खा सकता है, उसको उसी के हैबिटेट में नेचुरली जिंदा पकड़ के कोई मार के खा सकता है या उसमें फीड कर सकता है एज अ पैरासाइट, अगर उस एक्स पे कोई डिपेंड करता है, उसको कोई खा सकता है, उसको कोई मार सकता है, तो फूड चेन यहाँ रुकेगी नहीं, आगे जाएगी। इसका मतलब आप टॉप नहीं बोलोगे, आप अभी क्या बोलोगे? टर्सरी, टर्सरी कंज्यूमर। बट अगर ये फूड चेन यहीं टर्मिनेट हो गया, ये फूड चेन आगे नहीं जाएगी, तो आप इस एक्स को टॉप बोलोगे।
यानी कि टॉप और टर्सरी आप कब यूज करते हो? जब टी फोर ट्रैफिक लेवल पे आप देखते हो कि उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को उसी के हैबिटेट में, उसी के हैबिटेट का, क्या कह रहा हूं, उसी के हैबिटेट में, उसी के हैबिटेट का कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म नेचुरली उसको मार के ना खा पाए, तो वो टॉप है। अब अपने इलाके का दादा है, दादा डॉन है, डॉन डॉन, तो वो टॉप है। और अगर ऐसा नहीं है तो वो टर्सरी है। फिर आगे क्वाटरनरी भी जाएगा, हो सकता है वो क्वाटरनरी टॉप बनेगा, डिपेंड करता है इस पे। एग्जाम्पल से आपको और क्लियरेंस मिलेगा, रुक जाओ। तो पहले बात आप भेजे में ठूस लो कि कब टर्सरी वर्ड यूज करना है और कब टॉप वर्ड यूज करना है। और मैं आपको एक बात बता देता हूँ, नॉर्मल हेल्दी फूड चेन चार ट्रॉफिक लेवल का होता है और चार ट्रॉफिक लेवल का ही फूड चेन बढ़िया फूड चेन होता है, ये मैं आपको बता दूं। और उसमें टी फोर पे टॉप ही आता है क्योंकि फूड चेन वहां खत्म हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है। तो इसका मतलब अगर फूड चेन चार ट्रॉफिक लेवल का है तो आप टर्सरी वर्ड यूज नहीं करोगे, आप टॉप वर्ड यूज करोगे, क्योंकि चार ही ट्रॉफिक लेवल का फूड चेन है, फूड चेन चार में ही खत्म हो रहा है, खत्म हो रहा है, बोलते तो ये चार का ही है, खत्म हो रहा है तो टॉप। और अगर फूड चेन पांच ट्रॉफिक लेवल का बन गया, T one, T two, T three, T four, T five, तो मुझे बताओ अब यहाँ पे क्या टर्सरी कंज्यूमर वर्ड यूज करना नेसेसरी हो गया कि नहीं हो गया? देखो ये प्रोड्यूसर है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर है, ये टर्सरी कंज्यूमर है और ये टॉप कंज्यूमर। हाँ, टॉप कंज्यूमर यहाँ पे क्वाटरनरी कंज्यूमर है, ये अंडरस्टूड है। तो टर्सरी के बाद क्वाटरनरी आएगा, ये तो अंडरस्टूड है। तो आप टॉप फिर क्यों बोल रहे हो, क्वाटरनरी बोल दो। आप टॉप बोल के ये बताना चाह रहे हो कि फाइव के बाद फूड चेन खत्म हो गया, टी फाइव के बाद फूड चेन खत्म। इसका मतलब आप कहोगे कि जब जब फूड चेन फोर ट्रैफिक लेवल तक का होता है तब तब आप टॉप कंज्यूमर वर्ड वहां यूज नहीं करते हो, आप वहां सॉरी आप वहां पे टर्सरी कंज्यूमर वर्ड यूज नहीं करते हो। इसका मतलब मामला वहीं समाप्त हो जा रहा है। आप वहां टॉप कंज्यूमर वर्ड यूज करके टी फोर पे आगे बढ़ जाते हो, मतलब वहीं पे फूड चेन खत्म हो गया, आगे नहीं बढ़ना, वहीं पे फूड चेन खत्म हो गया। बट अगर फूड चेन पांच ट्रॉफिक लेवल का गया तो बात पक्का है कि जो टी फोर पे आया है वो टर्सरी ही होगा। कितने बच्चों को मेरी बात पल्ले पड़ गई, हाथ खड़ा करो। फिर से रिपीट कर रहा हूं कि अगर चार ट्रॉफिक लेवल का फूड चेन है तो आप चौथे नंबर पे जो है उसको आप टॉप कंज्यूमर ही बोलोगे, टर्सरी नहीं बोलोगे, क्योंकि चार का ही फूड चेन मैंने बोल दिया ना, चार में मामला से निपट गया, तो चौथा नंबर वाला टॉप कंज्यूमर है ना कि टर्सरी। लेकिन अगर पांच ट्रॉफिक लेवल का फूड चेन आ गया तो वहां पे चौथा नंबर वाला जो है वो टॉप तो नहीं होगा, क्योंकि पांच आए तो चौथा वाला टॉप कैसे हो जाएगा, चौथा वाला टर्सरी कंज्यूमर होगा। अब कितनों को पल्ले पड़ गई, फिर हाथ खड़ा करो एक बार जल्दी से।
सबको पल्ले पड़ गई? चलो बहुत बढ़िया। तो ये बातें आपको क्वेश्चन बनाते वक्त भी ध्यान रखना है। हाँ, लेकिन एक बात मैं बता देता हूँ, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो जहां आते हैं वहीं टॉप हो जाते हैं। उसमें मैन है, लायन है, टाइगर है, फलाना ढिमका। और मैं आपको बता दूं, ये जो मैंने आपको बोला ना, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो जहां आते हैं वहीं टॉप हो जाते हैं, हो नहीं जाते हैं, होना पड़ रहा है, हो नहीं जाते हैं, होना पड़ रहा है। अरे भैया, लायन कभी भी रैबिट को नहीं खाता, लायन तो वॉल्फ को ही खाता, लेकिन आपने वॉल्फ का मांस खाना शुरू कर दिया तो वॉल्फ का नंबर घटा तो लायन मजबूरी में रैबिट खाना शुरू कर दिया। हेलो हेलो, आपने छेड़ दिया है उसके हैबिटेट को। टाइगर कभी भी गोट नहीं खाएगा, वो तो वॉल्फ को खाएगा यार, लेकिन आप तो वॉल्फ का भी मांस खाना शुरू कर दिया और इतना खाए ये टाइगर को वॉल्फ नहीं दिखता, कोई बात नहीं, वो गोट खा लेगा। कोई नहीं, तुम गोट भी खा लोगे बहुत सारा, एक दिन टाइगर तुम्हें भी खा लेगा। खा नहीं लेगा, खाना पड़ रहा है। तो ऐसे कुछ हैं ऑर्गेनिज्म जो फूड चेन में जहां आते हैं फूड चेन वहां स्टॉप हो जाता है। जैसे लाइन आ गया अगर आपके घर में, लाइन को कोई खाता है क्या? खा लो, खा के दिखा दो, इसका लाइन वहां पे टॉप हो गया। अब तुम लोगों सर हमने तो लाइन को बंदूक से मारा और हमने लाइन का मांस खाया, ठीक है तुम टॉप हो गए वहां पर, ठीक है तुम टॉप हो गए। लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन वाला पूछना चाह रहा होगा कि आप लाइन से भी टॉप, तो वो लिख के देगा। क्या लिख के देगा सुनना ध्यान से, कि आपने लायन को बंदूक से मार के उसका मांस काट के पका के खाया, इस दौरान आप क्या कहलाएंगे? आंसर टॉप कंज्यूमर, क्योंकि आपको तो वहां पे अब कोई खा नहीं सकता ना। रही।